कल हमने इसे पर लाइफ क्लास लिया था और आज इसको विस्तार से समझाएंगे ताकि आपको अच्छे से समझ में आ जाए ठीक है तो लाइन बाइन आप लोग समझते चलिएगा साथ ही क्वेश्चन क्या पूछेगा ये भी जान दिजिए कि साथवाहन वंस के उतपत्ति औ और मूल निवासस्थान की संबंदी मतों की समिच्छा करते हुए साथ करनी प्रथम तक के प्रथम तक के इतिहास का वर्णन करें या साथ करनी प्रथम की उपलब्धियों से आप क्या समझते हैं उसकी विवेचना करें तो ये दो तरह का कोशन पूछा जाएगा तो इस पर हम बात करेंगे तो पहले वंस परचे देंगे प्रिष्ट भूमी बताएंगे देखिए सातवाहन राजवंस प्रारम में मगद के कडवंस के अधीन सामंत सासक की रूप में कृष्डा और गोदावरी नदियों की बीच की छित्र में सासन कर रहे थे इस वंस को हम आंद्र भृत्य या आंद्र अथवा सातवाहन वंस के भी नाम से जानते हैं इस राजवंस की अस्था अपना शिमुक ने साथ इशापुर के आसपास किया था इस सातवाहन राजवंस के भारे में यह कहा जाता है कि यह लोग ब्रामण जाती से संबन्दित थे जिनकी राजधानी प्रतिष्ठान पूर जिसे पैठन के नाम से जाना जाता था और कानांतर में धान्य कटक यानि अमरावती में स्विकार की जाती है इनका कुल सासन वर्स 60 इशापुर से ले करके 225 इसबी के बीच में देखा जाए तो करीब 285 वर्स माना जाता है इन्होंने वैदिक ब्रामण धर्म को ये लुक्या थे वैदिक ब्रामण धर्म को श्विकार करते थे इस वंस के प्रमुक सासकों में स्विमुक साथ करनी प्रतम हाल गौतमी पुत साथ करनी वशिष्टी पुत पुलमावी यक्षि साथ करनी को का उलेक मिलता है या मिली पी थी इश्वंस का अंतिम सासक पुलमावी थर्ड था जिसका अंतिम समय दो सो पचीश एडी माना जाता है यह राजवंस अपनी मात्र सत्तात्मक राज़िवस्ता के लिए शक्सात्वहन संगर्ष के लिए अमरावती शैली में निर्मित मुर्तियों के लिए भाजा औ अगर हम बात करें के सात्वहनों की उत्पत्ति के विशे में तो सात्वहनों की उत्पत्ति के विशे में विद्वानों में मतभेद हैं पुरानों के अनुसार इस्वंस की अस्थापना सिमक को आंदर भृत्ति या आंदर जाती कहा गया जबकि अपने अभिलेखों में इस और गोदावरी नदियों की बीच का तेलगु भासी जो प्रदेश था वो आंद प्रदेश कहा जाता था अयतरिय ब्रामन में यहां की निवाश्यों को अनार्य कहा गया उसकी अनुसार विश्वामित के पुत्रों ने गोदावरी और किष्णा की मद इस्तित प्रदेश में जाकर के आयत्तर जात्युक साथ विवाह किया था तो इस संबंद के प्रफासरूप आंद्र उत्पन्युवे महाभारत में आंद्रों को मलेच मनुस्मृति में वर्ण संकर और अंतेच कहा गया इस आधार पर कुछ विद्वान साथ वाहनों को अनारी या निम्न वर्ण का बताते हैं लेकिन साथ वाहनों के लिखों में हमेशा सर्वत्र उच्च वर्ण का ही उन्हें बताया गया है अतक के वर पुराणों के आधार पर हम साथ वाहनों को आंद्र जातिका नहीं मान सकते कुछ विद्वानों का अनुमान है कि साथ वाहन कुल का नाम है जबकि के वर कुल नाम लिखने की प्रथा थी जैसे सालंकायन, ब्रियत फलायन, ब्रिश्टुकुंडिन, पल्लव, गंग, कंदम, चालूक्य, वाकाटक, इत्यादे उसी प्रकार से सातवाहन भी इस्वंस का कोई संस्थापक था या इसके कुल का नाम रहा होगा इसी लिए इस्वंस का नाम सातवाहन पड़ा, हेमचंदर राय चोधरी कहते हैं सातवाहन वस्तुत ब्रामण ही थे, उनके में जिनमें नागों के रखतका कुछ सभिश्रण था इस वंस के सासक गौतमी पुत्र साथ करनी ko नासिक प्रसस्ते में एक बहमनस यानी अदूती ब्रामण कहा गया जिसने छत्रियों के दर्प को चूण कर दिया यनि खती दपमान मदनस खती मने छत्रियों के दपमान दर्प यनि घमंड को मान मने सम्मान को मदनस मने जो चूर कर दिया यदि एक मनस और खती दपमान मदनस को संयूक्त कर दिया जाए तो नी संदे ये सिद्ध हो जाता है कि गौतमी पुतरनक के वर एक ब्रामण था बलकि उपर सुराम के प्रक्रित का ब्रामण था जिसने छत्रियों के अभिमान को छोड़ किया था ऐसा लगता कि शकोद्वारा परास्त होने पर सात्वाहन लोग अपना मूल स्थान छोड़ करके आंद प्रदेश में जाकर बस गए इसी करण इन्हें आंद्र कहा गया और आंद्र जाती बिरुद को प्रादेशिक संग्या मानना उचित प्रतीत होता है तो मूलत देखा जाए तो सात्वाहन जो थे वो ब्रामण जात के ही थे और उनका ब्रामण दर्म और संस्क्रती की रच्छा के लिए सस्त्र सस्त्र ग्रहन करना ततकानिन प्रस्तितियों सर्वता उप्यूपत था चुकि मौर युग में वैदिक दर्म के प्रतिष्ठा गिर गई थी चत्री बड़ी संख्या में बहुत बन गए थे ऐसी इस्तिति में ब्रामण दर्म की रच्छा के लिए ब्रामणों का आगे आना आवश्चक था और इसी प्रकार की प्रस्तितियों में मगद में शुंग और कडवराज वन्सो ने सत्ता समाली और यही कार दच्छडा पते में साथ बहानों ने किया रही बात आंधरों के अनारे कहे जाने की तो हम जानते हैं कि विन्द छेतर के दचण में वैदिक काल में जो भी रहता था उसे दचणा वर्थ का होने की दचा में अनारे ही कहा जाता था लेकिसे इस संस्कृति का विस्तार हुआ और विश्वामित्र के वंसुजों के द्वारा जब उनसे संबंद बनाये गए तो ऐसी दसा में उन वंसुजों के कारण आंग्र छेतर में रहने वाले लोगों को भी ठीक न विश्वामित्र भी क्या हैं बाद में ब्रामन माने गए वर्ण ब्युस्ता के तहत इसलिए इनको भी ब्रामन माना जाना उचित प्रतित होता है अब चलिए हम बात करते हैं साथ वाहनों के मूल निवासस्थान को ले करके देकी रैप्सन इसमित भंडारकर जैसे कुछ विदवान आंथ प्रदेश में ही उनका मूल निवासस्थान को जाना माना है सुकतंतर सात वाहनों का आजिस्थान विल्लारी यानि मैसूर यानि करनाट का छेतर बताते हैं परंतु इन मतों के बिरुद सबसे बड़ी आपती ये है कि यहां कहीं पे भी हम कुछ सातवानों का नाविलेक मिलता है ने सिक्का मिलता है। सातवानों राजाओं के बहुशंक्यक अविलेक और सिक्के महराष्ट के प्रतिष्ठान के समीप वर्ति भाग से प्राप्तु में हैं। महारठीवन्स के साथ घनिश समंद था इससे भी सातवानों का महराष्ट से आद सम्बंद सूचित होता है। अब लेखो के अतित सातवानों के सिक्के भी महराष्ट में ही सरवादिक मिलते हैं। तो अब लेखियों और मुद्रा समंदी प्रामाणों के आधार पर यह कहा जा सकता है कि सातवानों का मून लिवास अस्थान पस्यमी भारत के किसी भाग में ही था। मौत यह प्रतिष्ठान के आसपास या किश्डा गुदावरी के मद्द में आंद्र और महराष्ट के छित्रों में ही किसी अस्थान पे रहा होगा। तो यह इस प्रकार से यह मून लिवास अस्थान और यह दोनों हो गया। अब जानते हैं सोर्सेश के बारे में देखिए सात्वहनों के विश्य में हमें जानकारी वाई पुराण बिष्टू पुराण प्रम्हांड पुराण एतरे ब्रामण बौद्धों में आर्य मंजुस्री मूलकल जैन गरंतों में हेम चंद्र का परशिष्ट परवण ठीक है धर्मितर साहित में हाल का गाथा सप्तसती गुडादिका ब्रियत कता छेमेंद्र की ब्रियत कता मंजरी शोमदेव का कता सरिसागर लीला भाई ठीन लीलावती लीलिवे नहीं है लीलावती है शर्वर्मन का कातंत्र बिदेशी ब्योरन की बात करें तो पेरिपलस आप दे गुषा लेक, सांची लेक, ठीक है, गौतमी पुच्छात करने के नासिक लेक, खारविल के हाथी गुमफा लेक, रुद्धदामन के जूनागड़ अबलेक, मुद्राओं की बात करें तो जोगल थंबी से प्राप्त मुद्रा ने दी, चंद्रगिरी से प्राप्त मुद्रा ने दी, अमरावती इस्तूप और मुर्तियों में, अमरावती कला सेली मिनिर में संग मरमर की बनी बुद्ध मुर्तियां, जो हैं, वह सात्वाहन कालीन, जीवन, राजरेतिक इस्तिती, और साजकर्तिक इतिहास पर प्रकाश डालती हैं, अब हम बात करेंगे, नेक्स्ट प शिमुक का, ठीक है, शिमुक की बात कर लेते हैं, देखिए, शिमुक जिसे हम सिंधुक के नाम से भी जानते हैं, यह प्रारंब में, कण्वों के अधीन अमात्त के पदपर था, या सिनापती के पदपर था, इसने अंतिम कण्व अंसी सासक सुसर्मा की हत्या करके, जो की बड़ा ही भोगी विलाशी और निर्बल सासक था उसकी हत्या करके मगद पर अधिकार कर लिया लेकिन उसका अधिकार लंबे समय तक नहीं रहा वह वापस कृष्णा गुदावरी नदी की छेत्रों में आता है और वहां पर प्रतिष्ठान पूर नामक छेत्र में राजधान बना करके साशन करता हुआ दिखाई देता है ठीक है उसके बाद चुकि जब इसका पुत्र छोटा था और शुमुक ने करीब साट से सैथिस वर्ष के सैथिस इसापुर की बीच में लगभग तेईस वर्षों तक साशन किया था चुकि जब इसकी मृत्यू हुई तब इसका पुत्र साथकर्णी प्रथम एक अलपवयस के बालक था कमुमर का बालक था तो इसकी सत्ता इसके छोटे भाई कान के हाथों में चली जाती है कान के विशे में कहा जाता है कि इसके अबलेक नासिक से प्राप्त होते हैं संभावते कान के समय में सात्वहनों का सामराज नासिक तक फैल चुका था ठीक है तो उसकी दिर क्या है सात्वहनोंस का विश्तार हुआ महराष्ट के छेत्रिश के सासन के अंतरगत आ गए और सात्वही साथ कान के बारे में कहा जाता कि इसने 37 इसापुरू से लेकर के करीब 27 इसापुरू की बीच में लगबग 10 वर्सों तक सासन किया कुछ लोग 37 से लेकर के 29, 37 से 29 मानते हैं तो अगर ऐसा मानेंगे तो करीब 8 वर्स तक सासन किया ठीक है न जो भी हो अल्प अवद के लिए कान जो है सात्वहन सामराज का सासन करता वद दिखाई देता है उसके मृत्यों परांत अगले सासक की रूप में साथकर्णी परथम सासन सत्ता को परात करता है अब साथकर्णी परथम की वंस परिचे या साथकर्णी परथम का परिचे के बारे में बात करें सासक परिचे साथकर्णी पर्थम को साथवाहर राजवन्स का वास्तविक संस्थापक कहा जाता है क्योंकि इस अस्थापना का स्रे तो सिमुक को जाता है किसको जाता है इसके पिता सिमुक को जाता है लेकिन इसने वास्तों में साथ महां राजवन्स की प्रतिष्ठा और सामराजी में बृद्धी की इसलिए इसे हम रियल फाउंडर कहते हैं ध्यान के का संस्थापक वास्तविक संस्थापक अलग-अलग होता है इसका पुरवर्ति सा सक इसका चाचा कान था ठीक है अया करम से तीसरा सा सक था इसने करिफ 27 से 18 बेशी के बीच में या 29 से 18 बेशी मानो या 27 से 18 तो कुल लगबग 11 से 9 वर्स तक इसने लगबग सासन किया यह लंबे समय तक सासन नहीं कर पाया इसकी राजधानी प्रसिष्ठान पूर अर्थात पैठन थी इसके पिता की रूप में शुमुक का उलेक और पत्री की रूप में नागरिका का उलेक प्राप्त होता है इसके संतार की रूप में वेद स्री और सक्ति स्री का उलेक नागालिका के नानागाट अभिलेक से प्राप्त होता है यह एक मैदिक वैदिक ब्रामर धर्मानम भी सा सकता और इसके राज की भाषा प्राक्र थी इसने अप्रतिहत चक्र दच्छडा पत्पती और साथकर्णे की उपादिधान किया हुआ था यह इसने ब्रामर धर्मकाश ने पोशन किया और साथवहन वंस का राज विस्तार किया बात में इसका उत्रादिकारी वेदसरी होता है इसके समय का जो राज चिन्टा देखो के दाजनेती कुपलब्दीओ के बारे में महारठकों के साथ वाईवाहिक संभन स्थापित करना कि देखिए साथकर्णी पृथम ने कि अपनी वंस की सक्तिकी विस्तार के लिए सवपृथम महानष्ठ के छेतर में निवास करने वाले महा रठिकों के साथ वाईवाहिक सम्मन स्थापित किया इन रठिकों का उलेक स्वप्रत्रम हमें आशो के तिरहमें सिलालेक से प्राप्त होता है यह महा रठिक जो थे प्रारम में रठिक कहे जाते थे लेकिस सात्वहन काल में इन्हों ने अपने पद का विस्तार करते वे महारठिक कर लिया था तो ये महारठिक सरदार था त्रण कैरो जो की अंगिय कुल का था उसकी पुत्री नागड़का के साथ साथकर्णी पृत्थम का वयवाइक संबंद अस्थापित हो गया जिससे उसके राजनेतिक प्रभाव की विस्तार में अवश्य शायता मिली करते थे अब हम बात करेंगे पुर्वी मालवा और पश्यमी मालवा और विदर्व की विजए देखे सांची लेक के अनुसार वासिष्टी पुत्र आनंद जो की साथकर्णी के कारिगर का मुख्या था उसने सांची इस्तूप के तोरण पर अपना लेक खुदवाय था और या लेक पुर्वी मालवा च्यत्र पर उसके अधिकार को प्रमाणित करता है पश्यमी मालवा पर उसके अधिकार की पुष्टी स्री सात नामक सिकों से भी होती है जो इस च्यत्र से प्राप्ट किये गए हैं तो साथकर्णी प्रतम ने पश्यमी मालवा अनूप और विदर में भी रखा था कल्यान बंदरगा पर सकों से सुरच्छा देखिए ऐसा कहा जाता है कि इसके समय में सक और सातवानों की बीच में संगर्श की सुरुवात हुई और संबोता इसका समकालीन सासक मेंबरस था या कोई भी अन्य सक सासक रहा होगा कहते हैं कि उनके आकरवन बार कल्यान के बंदरगा पर होता रहता था और यह कल्यान बंदरगा सातवानों की अधिन थे तो उनको खदेड़ेने का कार्य सातकर्णी प्रथम ने किया था तो कल्यान बंदरगा यानि महराष्ट का जो पश्मतटी इलाका है वह भी क्या था सातकर्णी प्रथम के अधिन था रहा होगा खारवेल के साथ राजिंति किस्ति हाति गुंपालेग से पता चलता है कि अपने राज्यारोण के दूसरे वर्ष खारवेल ने साथ करने की परवान करते वे पश्यम की ओर अपनी सेना भीजी और यह सेना करव वेड़ा यानि वेन गंगा नदी तक आ गई थी और अशीक नगर में आ तक फैल लिया और यह अस्तान साथ करने के ही अधिकार में था और यहां की खुदाई से हाल ही में साथ करने का हमें सिक्का भी प्राप्त होता है तो ऐसा लगता कि साथ करनी ने खारवेल को अप्रभल प्रत्रूत किया जिसकी फद्सरुक कलिंग नरेश इसको वापस लोटना पड़ा होगा ठीक है तो कुछ समय के लिए खारवेल के द्वारा इस छेत्र पर विजय हासिल की गई होगी लेकिर वह एक धावा मात्र था अगली बात हम करेंगे वैदिक धर्म का सरच्छन देखिए इससे दो अश्वमेद यग्य किया था और एक राजश्यू यग्य किया था तो इस प्रकार से यह भी वैदिक धर्मावलबी था और यग्यी परमपरा इसके काल में भी विद्यवान था या प्रचली तरहा कहते ह है कि इसने अपनी पतनी के नाम पर कुछ चादी के सिक्के भी जारी किया था जिस पर अश्वका अंकन मिलता है जो उसके अश्मेद यगी की पुष्टी करते हैं ठीक है तो इसने क्या किया वैदिक धर्म को बढ़ावा देने का प्रयास किया अब अगली बात करें साथ वह सात्वाहन रजत सिक्के के प्रशलंग करता की रूप में हम साथकर्णी प्रथम को देख सकते हैं इसने अपने नाम से साथ नाम से सिक्के चलवाए थे और अश्मेद यगी के बाद उसने पर पत्री के नाम से कुछ रजत मुद्राएं उत्पिड करवाई थी इस पर अश् प्रशलंग करता की हम साथकर्णे प्रथम को स्विक्कार कर सकते हैं इसके अलावा इनके दोरा ताबे के पोटीन के और सीके सीसे के सिक्के भी जारी करवाए गए थे अब बात करते हैं सामराज विस्तार की तो साथकर्णी प्रथम ने पश्वी मालवा अनूप नर्मदान दीघाटी और बिदर्व के प्रदेशों की विजय की बिदर्व उसने सुंगों से छीना और के विकाफी सक्तिसाली थे पर नाम अत्र के लिए साथ करने के अधिनता को श्वीकार करते थे संपुन मालवा चेतर उसके अधिकार छेतर में था और प्रुव की उर राज कलिन की सिवा को असपर्ष करता था उतरी कोंकड गुजरात के कुछ भागों को जीतकर उसने अपन प्रफम से ही स्विकार किया जाता है अब इस प्रकार से देखें तो मुल्यांकन यदी हम करें है तो अगर हम इसको देखेगा तो यह साथ करने प्रफम का सामराज विस्तार दिखाई पड़ता है यह प्रतिष्ठान है उसकी रायधानी तो इस सामराज की बात करें तो इसका सामराज के शेट्रों में और कलिंग के सिमा वर्ती प्रदेशों से लेकर साब राजी जो था वह महराष्थ या गुजिराट के शित्रों तक फैला हुआ था तो, अगर हम देखें, तो मुल्याकन हम करते हैं, तो इसका मतलब यह होता है कि, सा्थ करनी प्रथम इसका प्रथम ऐसा सा सक्था, जिसने साथ वाहन साम्राज की साम्राज में बर्द्री की, उसके वज़े से सात्वाहन सामराज ये एक सारभावम इस्तिति में पहुँच गया इसलिए अगर हम इसे एक वास्तविक संस्थापक कहें तो गलत नहीं होगा चुकि ब्रामर धर्म उस समय बड़े ही कमजोर इस्तिति में आ चुका था तो ऐसी दसा में संगों और कणों और सात्वाहनों के नितित में फिर से ब्रामर धर्म का उतकर्श हुआ ठीक है जो भी हो हम यही कह सकते हैं कि दख्षिड भारत के प्रमुख राजवन्सों में साथ वहान वन्स को प्रतिशित करने में साथ करने प्थम का महतपूर्ण योगदान रहा ठीक है ठेंक यू